अरे रोशन, ए रोशन!
कौन? अरे आप? आप और यहाँ?
क्यों बहू, मुझे यूँ घूर कर क्या देख रही हो तुम?
आप व्हील चेयर पर फिर अपने कमरे से बाहर निकल आई।
क्यों? क्या मैं तुम्हारे कसम की कैदी हूँ या मैं रहमत से डरती हूँ?
देखो अम्मा, ये तो आपका बेटा ही जाने। आपको आपके कमरे से बाहर देखते हैं और मुझ पर चीख पुकार शुरू कर देते हैं।
देखो बहू, ये घर मैंने अपनी कमाई से बनवाया है।
जानती हूँ, इस घर में दस कमरे हैं, एक लॉन है, मुलाजिमों के लिए दो आउट हाउस भी है और आज इस इमारत की कीमत चालीस लाख से कम नहीं। आपका पढ़ाया ये सबक अब सबको जुबानी याद है।
तो क्या तुम समझती हो कि इसमें कुछ झूठ है?
मुझे ना झूठ से मतलब ना सच से, मैं तो बस इतना जानती हूँ कि आपके बेटों में से कोई भी नहीं चाहता कि आप अपने कमरे से बाहर निकलें बस।
देखो, वो मैं जानूं और मेरे बेटे जाने, समझी? तुमको दखल देने की ज़रूरत नहीं है। मैं मैं तो कुछ पूछने आई हूँ तुमसे।
मुझसे?
हाँ तुमसे।
क्या?
अरे, वही जो तुम और तुम्हारे घर वाले छुपा रहे हैं मुझसे।
मैं कहती हूँ, अस्सी बरस से ऊपर की उम्र हो गई है आपकी। एक कोने में बैठकर अल्लाह अल्लाह कीजिए बड़ी अम्मा।
देखो रोशन, तुम मेरे बड़े बेटे की बीवी हो। उसने तुमको चाहा, तुमसे शादी की। मैंने कभी तुमसे नहीं पूछा कि तुम कौन हो, क्या हो, खानदान कैसा है। लेकिन इस घर में तुम ही मुझमें सबसे ज़्यादा कीड़े निकालती हो, लेकिन अपने घर के कीड़े छुपाती हो।
मेरे घर के कीड़े? कैसे कीड़े?
अरे, जिनका बखान अखबारों में छप गया है।
अच्छा तो अखबार भी पढ़ लेती हैं आप। पहुँच गई आप तक खबर।
आ,
कब्र में पैर लटकाए बैठी हैं, मगर सबका भेद लेते रहने की आदत नहीं गई आपकी।
आ, सारे जग में तुम्हारे भाई की थोड़ी थोड़ी हो रही है। हम तो शरीफ हैं नहीं, लेकिन तुम जैसे शरीफों के खानदान में शायद शराफत इसी का नाम हो भाई। ठीक है, बस यही जानने के लिए आई थी, जा रही हूँ।
हर दम टोह में लगी रहती है ये बुढ़िया। कम वक्त खुदा जाने कब मरेगी।
क्या बात है रोशन? अभी अम्मा यहाँ क्या करने आई थी?
ये बताने कि ये घर उनका है और उन्होंने अपनी कमाई से बनवाया है।
बड़ी बी का इंतज़ाम करना ही पड़ेगा अब।
अरे छोड़िए, क्या इंतज़ाम करिएगा, बरसों से यही सुन रही हूँ।
आज ये ये पूछने आई थी कि अखबारों में मेरे भाई के खिलाफ क्या क्या छप रहा है।
अब हम अम्मा को यहाँ नहीं रहने देंगे।
फिर कहाँ रखेंगे? बूढ़ों के होम में?
हाँ रखना ही पड़ेगा।
अरे फिर क्यों नहीं रखा अब तक?
छोटा भाई राज़ी नहीं होता ना।
वो तो महफिलों में बड़ी शान से बताते हैं।
क्या बताता है?
ओहो, क्या आप जानते नहीं?
अरे मैं क्या जानूं?
सबसे बड़ी शान से कहते हैं, मेरी माँ अपने जमाने की बाकमाल गाने और नाचने वाली है।
इसलिए कि उस सच्चाई को हमारे लिए छुपा सकना मुमकिन नहीं। सब जानते हैं कि उनका नाम मुश्तरी खानम है और उनके दो लड़के हैं।
और ये इमारत मुश्तरी खानम ने अपने नाच गाने की कमाई से बनवाई है।
हाँ ये भी सच है।
और मुश्तरी खानम के साथ उनके दो बेटे रह रहे हैं, जिनमें बड़ा बेटा एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का कारोबार करता है और छोटा बेटा नामी गिरामी वकील है।
हाँ ये भी।
आपने कभी सोचा कि हमारी बेटी के लिए रिश्ते क्या इसलिए तो नहीं आ रहे कि उसकी दादी नाच गाने का पेशा करती थी?
क्या? वो खुद ही अपने लिए कोई माकूल लड़का तलाश कर लेगी।
मैंने सारी ज़िंदगी आपकी हर ख्वाहिश पूरी की, आपके इशारों पर चलती रही, लेकिन अब एक बात साफ़ कर देना चाहती हूँ।
जानता हूँ कि अब तुम मेरी माँ की खिदमत की ज़िम्मेदारी नहीं ले सकती, उनके ताने तिश्ने नहीं सुन सकती और उनकी खिदमत की वजह से तुमको जो अपनी बाहर की सरगर्मियाँ रोकना पड़ जाती हैं।
क्या जानते हैं? बिल्कुल, मेरी अपनी ज़िंदगी है, मेरी अपनी आज़ादी है और मैं अपनी तरह से इस उम्र में भी नहीं रह सकती। एक बूढ़ी औरत की 24 घंटे की टोका टोकी पर कुड़ती रहूँ, ये सब अब मुझसे नहीं हो सकता।
जानता हूँ, बहुत बार सुना चुकी हो तुम मुझे ये सब।
मैं तो सिर्फ़ सुना चुकी हूँ और आपके छोटे भाई की बीवी, वो तो आपकी माँ से झोटम झोटा तक कर चुकी है, दूर से उन्हें जूती भी दिखा चुकी है। उसकी औलादें तो पागल समझती है अम्मा को।
अब मुझे हशमत की जिद मान लेना चाहिए, यही एक रास्ता है।
जब मैं आपसे अम्मा को लेकर अपना दुखड़ा रोती हूँ, आप यही कहते हैं, लेकिन करते कुछ भी नहीं।
अब करूँगा, अम्मा को होम में दाखिल कर दूँगा।
क्या करोगे? ये तो आप दोनों भाई कई बार कह चुके हैं।
पहले ऐसा करते तो अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मार लेते, अब वो बात नहीं है।
क्यों?
ये तुमको समझाना ज़रूरी नहीं है। चलता हूँ।
आ, मेरे अल्लाह, आधी रात हो गई। अब रातें करवटें बदल बदल कर गुजरेंगी मुश्तरी। सुन लिया तूने अपने कानों से। आखिर तू क्यों दरवाजों के पीछे छुप कर सबकी बातें सुनती है? तो एक बार फिर इस घर से तेरे निकाले जाने के सामान हो रहे हैं। खैरात खाने में मरने के लिए तैयार हो जा मुश्तरी।
रहमत रहमत, ये लीजिए बेटी।
हम्म। हम्म ओह।
उठिए उठिए ना।
मैं जाग रहा हूँ। चाय रख दो।
मुझे कुछ शक सा है रहमत।
शक? कैसा शक?
कल अम्मा जब हमारे कमरे से गई थी उसी वक्त आप कमरे में आए थे?
तो?
मुझे लगता है कि उन्होंने दरवाजे के पीछे से हमारी बातें सुनी होंगी। वो पहले भी तो ऐसा करती रही हैं।
वो बातें तो उनसे करना ही है। और इस बार उन्हें होम में रखने के लिए जैसे भी हो तैयार करना ही है।
क्या आप सच कह रहे हैं?
देखो रोशन, वो मेरी माँ है और ये मैं किसी कीमत पर नहीं चाहूँगा कि इस उम्र में मेरी भावज या तुम उसके सर के बाल नोचो या उसको जूतियाँ दिखाओ। इससे कहीं बेहतर है कि वो होम में रहे।
मैं उनकी जा बेजा जितनी सहा करती हूँ, इस घर में कोई नहीं सहता।
ये मैं नहीं जानता। होम में उनकी देखभाल के लिए और उनकी जरूरतें पूरी करने के लिए मैं हर खर्च खुशी से उठाऊँगा।
और मैं हर इतवार जाऊँगी उनके पास, अपने हाथों से कंघी चोटी करूँगी उनकी। कब जाएँगे आप अम्मा से बात करने?
बस, अभी जा रहा हूँ। सुबह ही सुबह ये काम खत्म कर देना चाहता हूँ।
कौन है? अंदर आओ। कौन? रहमत?
जी,
आओ, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी।
मेरा इंतज़ार किस लिए?
जानती थी कि तुम इस बुढ़िया के पास आओगे, लेकिन सुबह सुबह ही आओगे, ये नहीं सोचा था। तुमको एक खुशखबरी सुनाऊं?
कैसी खुशखबरी?
मैंने इस घर से निकलकर होम में रहना तय कर लिया है।
क्या?
जानते हो, ये फैसला करने में मैंने इतनी देर क्यों लगाई?
नहीं,
क्योंकि तब तक इस घर के हिस्से मैं तुम लोगों के नाम नहीं लिख पाई थी। अब जबकि ये कोठी तुम दोनों भाइयों के हवाले कर चुकी हूँ तो मेरा ठिकाना खैरात खाने के सिवा और कहाँ हो सकता है भला?
मैं आपको होम में क्यों भेजना चाहता हूँ, आप ये खूब जानती हैं।
खैरात खाने की कैद की सजा मुझे मेरे बेटे इसलिए सुना रहे हैं कि इतनी उम्र गुजार कर भी मेरे अंदर ज़िंदा रहने की पूरी चाह क्यों मौजूद है? और अगर ज़िंदा रहना मजबूरी है तो तुम सबके सामने सर उठा कर क्यों, सर झुका कर ज़िंदा रहना क्यों नहीं सीखती? होठों पर ताले क्यों नहीं लगाती? आँखें बंद क्यों नहीं रखती? कौन है उधर? बहू, वहाँ दरवाजे के पीछे खड़ी क्या सुन रही हो? अंदर आओ। मैं तुमसे कह रही हूँ रोशन।
जी आ, आपने मुझे पुकारा?
हाँ बहू, अंदर आओ।
जी कहिए।
तुम्हारा भाई जो किसी सियासी पार्टी का ऊँचा ओहदेदार है, उसको किसी ताजिर ने पार्टी के लिए दो लाख रुपए दिए थे अपना काम करवाने के लिए। ये ये सच है ना?
दी, दिए होंगे मुझे क्या मालूम?
तुम्हारे भाई ने एक लाख अपने लिए रख लिए। अमानत में खयानत की। मुखालिफों ने रंगे हाथों पकड़वा दिया उन्हें। भाई, हम तो नाचने गाने वाले थे, लेकिन तुम्हारा भाई तो डाकू निकला।
ये जो आपकी हाथ भर की ज़ुबान है देख लीजिएगा आपके बदन में कीड़े डलवाएँगी एक दिन।
आ, लग गई ना मिर्चें।
आप क्या जाने आज सियासी पार्टी को ज़िंदा रहने के लिए कितने बड़े बड़े फंड की ज़रूरत होती है।
आ,
और जो इसके इंतज़ाम का जिम्मेदार होता है उसे तो कोयले की दलाली करनी पड़ती है कोयले की।
इस नाचने गाने वाली के शौहर यानी तेरे मियाँ के बाप ने क्या किया था? अगर वो सुन ले तो तेरा कलेजा फट जाए।
मुझे कुछ नहीं सुनना।
अरे जानती हूँ मैं खैरात खाने में इसलिए रहने का फैसला कर रही हूँ कि अब तुम लोगों की दुनिया मेरे लिए पराई हो चुकी है।
ये आप जाने मैंने तो नहीं बनाई ना ये दुनिया। इस घर में आप ही जाने कि आपको क्या तकलीफ़ थी जो आप सबको रौंदती रहती थी।
रहमत सुन रहा है अपनी बीवी की बातें।
जी।
इसको बता कि ईंट गारे की इमारत को घर नहीं कहते। जिस शामियाने के नीचे आदमी की रूह ज़िंदा रह सके, जहाँ वो सिर झुका के नहीं, सर उठा के जी सके, उसको घर कहते हैं। हाँ, हाँ।
मुझसे आपको क्या शिकायत है ये तो मैं आज तक नहीं जान सकी।
जब से तू ब्याह कर आई है, एक बार भी तूने प्यार से मेरे दिल में झाँक कर ये पूछा होता कि कैसी कैसी आँखें देखी हैं इसने, कैसे कैसे गम उठाए हैं इसने। लेकिन लेकिन कभी अपने जमीर को शर्मिंदा ना होने दिया। तू तो हमेशा एक नाचने गाने वाली समझती रही।
खैर खैर, ये वक्त अब ये सारी बातें करने का नहीं है।
बहू, मरने से पहले कुछ बातें करना चाहती थी तुझसे, लेकिन लेकिन वो बातें इस घर की छत के नीचे नहीं करूँगी।
जी।
एक वादा कर मुझसे।
कहिए।
मैं मैं यहाँ अब एक पल नहीं रहूँगी नहीं रहूँगी। जब मैं खैरात खाने चली जाऊँ तो बस बस एक बार ज़रूर मिलने आना मुझसे, ताकि मरने से पहले मैं बस एक बार तुझे अपनी खोई हुई जन्नत की यादों की सैर करा सकूँ।
रहमत, मेरा सामान तैयार है। चल चल, कहाँ चलना है?
इस तरह चुप क्यों बैठे हैं आप? क्या सोच रहे हैं?
सोच रहा हूँ, वक्त पलक झपकते में गुजर जाता है। अम्मा को होम में दाखिल किया आज दस रोज हो गए।
हाँ अ, सोचा था इतवार को मिलने जाऊँगी लेकिन उस दिन किटी पार्टी से ही छुट्टी नहीं मिली।
हाँ कह रही थी कि उनको तुम्हारा इंतज़ार है।
अ, कल जाऊँगी ना?
<laughs> कह रही थी, बहू से कहना शकरकंद की खीर बनाकर खिला दे एक बार।
अल्लाह चौरासी बरस की तो हो गई है मगर सारे जायके उन्हें याद है। अ, कल जाऊँगी खीर भी लेती जाऊँगी। और क्या कह रही थी?
कह रही थी, अपने घर में चैन से मर नहीं पाती। खैरात खाने की छत के नीचे सुकून से दम निकलेगा।
अ, मैं देख रही हूँ रात में बिस्तर पर आप देर तक करवटें बदलते रहते हैं आजकल।
हाँ नींद नहीं आती। कभी कभी जी कहता है, ये ये क्या किया मैंने अपनी माँ के साथ? ये क्या किया?
आज इतवार है, आज रोशन मुझसे मिलने ज़रूर आएगी, लेकिन पिछले इतवार को कहाँ आई? हो सकता है आज भी ना आए। बस एक बार आ जाए तो मैं उसे दिखा सकूँ। उसके ससुर ने जो इमारत तामीर की थी उसमें कैसी दरारें पड़ रही हैं आज। हाँ, लगता है आ गई। हाँ, रोशनी तो है।
अम्मा!
रोशन, बस मैं तुम्हारी राह देख रही थी। आओ इधर इधर बैठो।
ये रही आपकी खीर। पीछे तकिया लगाकर बिठा दूँ खा लीजिए।
अच्छा, खीर याद रह गई तुम्हें। अल्लाह खुश रखे तुमको।
दोनों कोहनियाँ टिकाकर जरा पीठ ऊपर उठाइए।
आ, आ, आ,
हाँ हाँ तकिया लगा दिया है पीछे। रखिए पीठ यहाँ।
आ, देखो तो किसके हाथ की खीर मुझे पसंद है। अरे तुम वही तो हो जो मेरे बदन में कीड़े पड़ने की तमन्ना करती हो।
कम वक्त जबान का जायका जो ना करवाए कम है। लाओ, डिब्बा इधर लाओ।
जी। अम्मा, आज आपको वो काम करना है जिसके लिए मैं आई हूँ।
हम्म। अरे कौन सा काम?
आप मुझे अपनी ज़िंदगी के बारे में कुछ बताना चाह रही थी।
ए? हाँ हाँ हाँ।
क्या वही जानने के लिए तो खास तौर पर आई हूँ।
अरे बेटा वो तुम्हारे भाई की बदनामी की खबर अखबारों में छपी, सुनकर कुछ याद आ गया था।
क्या याद आ गया?
और सुनोगी तो यकीन नहीं आएगा तुमको। क्या वाकई सुनना चाहती हो?
शायद इसलिए कि आप उसे सुनाना ज़रूरी समझती हैं।
हाँ बेटी, बस इसलिए कि कुछ देर के लिए ही सही। तेरी आँखों में मैं अपने लिए इज़्ज़त और एहतराम की चमक और रोशनी देख सकूँ।
ठीक है, इस वक्त मैं बहस नहीं करूँगी। सुनाइए।
बेटा, ये उन दिनों की बात है जब मैं जवानी की सरहद में कदम रख रही थी और चुपके चुपके अपना दिल नवाब अली नाम के एक जमींदार को दे बैठी थी। एक दिन नाच में मेरा दिल नहीं लग रहा था। रियाज करते मैं ताल से बेताल हो जाती थी कि मेरी माँ कमरे में दाखिल हुई।
रुक जाओ। मैं कहती हूँ तुझे ये क्या हो गया है मुश्तरी?
ठीक तो कर रही हूँ अम्मा।
अरे हाथ कहीं पड़ रहे हैं तो पैर कहीं। एक बात कान खोलकर सुन ले लड़की, हम जलसे वालियाँ हैं, बदन नहीं बेचते हम, अपने फन के बदले इनाम इकराम पाते हैं। आप लोग साज रख दें और जाएँ, अब और रियाज नहीं होगा।
सलाम सलाम।
अब बता, क्या जमींदार नवाब अली के खत आते हैं तेरे पास? अरे बोल, क्या नवाब अली के इश्क में पड़ गई है तू? अरे कमबख्त, बता तो सही, क्या तू उसे चाहती है?
हाँ चाहती हूँ।
क्या कहा?
अम्मी!
अरे बेशरम बेहया, क्या इसी दिन के लिए मैंने मजारों पर जाकर मन्नतें मांगी थी कि तेरी शोहरत आसमान पर चमके? बेहुदा कहीं की, अब इसे इश्क के चक्कर में पड़ जाएगी तो फन कब सीखेगी तू, हैं? हरामजादी, अपनी जान और तेरी जान एक कर दूँगी जो तूने अगर इश्क के पेंग बढ़ाई तो।
कितना रियाज कराओगी मुझसे? थक के चूर हो जाती हूँ मैं।
अरे अभी क्या है, जैसे जैसे बारीकियाँ सीखेगी रोज के आठ घंटे भी कम होंगे।
मुझे नहीं सीखना।
तो फिर क्या भीख मांगना है?
नवाब अली के खानदान वालों की सोहबत में बैठकर तेरा बाप जेल गया था, जेल। अंग्रेज़ों के जल्लाद जेलर ने ऐसा मारा कि दोबारा सांस वापस ना आई।
जिधर देखो आग लगी है बड़े बड़े जेल जा रहे हैं, जमाना ही ऐसा है।
अरे हम रईसों की ड्योढ़ी पर नाचने गाने वाले लोग हैं। हम अंग्रेज़ों से टक्कर लेंगे तो खाएँगे क्या? और अब तू सुन ले, कसम है जनाब अमीर की, इश्कबाजी के चक्कर में पड़ी तो तेरी जान और मेरी जान एक कर दूँगी। चल अंदर और लेट चुपचाप।
बहू, वो जमाना फिरंगियों का कहर ढाने का जमाना था। आज़ादी की लड़ाई लड़ने वालों के घरों में चूल्हे जलना बंद हो गए थे, क्योंकि कमाने वाले जेलों में भर दिए गए थे।
आपने कैसे अपनी माँ से साफ़ साफ़ कह दिया कि आप किसी को चाहती हैं?
बेटी, इश्क और मुश्क छिपता नहीं है। जैसे जैसे दिन गुजरे, मैं तो जमींदार नवाब अली के इश्क में और भी पागल हो गई।
और आपकी अम्मा कुछ नहीं बोली?
समझ गई कि सख्ती करूँगी तो लड़की बागी हो जाएगी। फिर मैं ही तो उनके बुढ़ापे का सहारा भी थी। एक दिन उन्होंने समझाया कि नाच गाना सीखने में कोताही न कर, नहीं तो भिखारियों से बदतर ज़िंदगी हो जाएगी। माँ की बात लग गई। खूब रियाज किया, खूब डंके पिटे शोहरत के।
और नवाब अली?
<laughs> उनकी मोहब्बत भी दिल में पालती रही। एक दिन जब हर तरफ़ रईसों में मेरे चर्चे थे, अमानी बड़े मियाँ मुझसे मिलने आए।
कौन अमानी?
मेरे बाप की ज़िंदगी में हमारे घर में मुलाजिम थे। अब्बा के मरने के बाद नवाब अली मियाँ के यहाँ नौकरी कर ली।
क्यों मिलने आए? क्या नवाब अली साहब का कोई पैगाम लाए थे?
हाँ, मुजरे की महफिल के लिए अपने गाँव की कोठी पर बुलाया था, लेकिन अमानी ने कुछ और भी कहा, कुछ ऐसा जिसने मुझे अंगारों पर लुटा दिया।
लेकिन क्या?
मुश्तरी बिटिया, मैंने तुम्हारे घर का नमक खाया है, इसलिए एक बात से तुमको होशियार कर देना चाहता हूँ।
कौन सी बात अमानी मियाँ?
बिटिया, तुम अभी कमसिन हो, दुनिया की ऊंच नीच का तजुर्बा नहीं है तुमको। एक बात कहते डर रहा हूँ।
नहीं, बेखौफ कहिए। आपको मैं अपने अब्बा के बराबर समझती हूँ।
बेटी, नवाब अली मियाँ की कोठी में पतोरियाएँ जब कभी ठहरती हैं तो कोठी में डाका पड़ जाता है और नाचने वाली को डाकू लूट ले जाते हैं।
क्या? ये आप क्या कह रहे हैं?
बिटिया, नवाब मियाँ बहुत बदनाम हो चुके हैं।
बदनाम हो चुके हैं? किस लिए?
क्या बताऊँ?
आपको मेरी कसम। अल्लाह, बताइए ना।
लोगों को शक है कि नवाब अली मियाँ की कोठी पर पड़ने वाले डाकों में खुद नवाब मियाँ का हाथ है।
क्या? ये क्या कह रहे हैं आप?
मेरी बात मानो बेटा तो मुजरा करने सोच समझ कर जाना उनके गाँव।
नहीं, ये कैसे हो सकता है? ये ये झूठ है अमानी मियाँ। ये झूठ है। ये झूठ है।
बहू, अमानी की दी हुई खबर ने मेरे दिल और दिमाग पर बिजली सी गिरा दी। कलेजे में ऐसी आग लगी कि सारे अरमान जलकर रह गए। दिल किसी तौर मानने को तैयार न था।
फिर आपने क्या किया?
नवाब अली मियाँ का फिर पैगाम आया।
कैसा पैगाम?
अरे वो मुजरा करने गाँव की कोठी पर बुलाया था।
आप गई वहाँ?
सर के बल गई, दिल में लगी आग को ठंडा करना था मुझे। खूब गहने पाते बदन पर सजा कर गई। ये देखने कि मैं जिसे चाहती थी उसकी हकीकत क्या है।
तो क्या हुआ वहाँ?
जब मैं नवाब अली मियाँ की बैठक में उन्हें सलाम करने जेवरों से सजकर गई तो उस वक्त उनके गाँव के सरपंच की बीवी हाथ जोड़े खड़ी थी और फरियाद कर रही थी।
कैसी फरियाद अम्मा?
अंग्रेज़ों की पुलिस सरपंच को इस शक में पकड़ कर ले गई थी कि वह वो क्रांतिकारी अशफाकुल्ला के साथियों की मदद करता था। वो नवाब अली से कह रही थी,
सरकार, हमरे पुरखे आपका नमक खाए हैं। हमरे आदमी को कौन छुड़ाए? जमानत कौन करे? अरे कचहरी अदालत कौन दौड़े? हमरे घर खाए के लिए कुछ नहीं। हमरे आदमी को छुड़ा लाओ मालिक। हमरे पास तो एक धेला भी नहीं है। अब हतना पैसा तो खेत बेचकर भी नहीं न मिलेगा। दया करो सरकार, दया करो दया करो।
रात में नवाब अली के कमरे के पास वाले कमरे में मुझे ठहराया गया। अमानी मेरी खिदमत के लिए लगे थे। सोने से पहले वो मुझसे मिलने आए और बोले,
बिटिया, ये जेवर तुमने सिरहाने मेज पर कपड़े की गठरी में रख छोड़े हैं।
हाँ।
नहीं बिटिया, ये नादानी मत करो, इन्हें हिफाजत से रखो, तब सो।
क्यों?
अब तुमसे क्या बताऊँ, यहाँ सब ढोल में पोल है, जमींदारी नाम की है, खानदानी खुरचन भी नहीं रह गई है मालिक के पास। जो कह रहा हूँ वो करो।
नहीं अमानी मियाँ, मेरी तकदीर ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा जुआ खेलने आई है यहाँ। ये सारे जेवर दांव पर लगाकर देखना है मुझे
क्या देखना है?
कि मैं डूबती हूँ या उभरती हूँ।
मेरे जेवर गठरी में सिरहाने रखे रहे। मैं सोती बनी पड़ी थी। करीब कोई रात के साढ़े ग्यारह बजे मेरे कमरे में चादर ओढ़े नवाब अली दबे पैरों से दाखिल हुए और मेरे जेवरों की गठरी उठा ले गए।
क्या? सच?
हाँ बेटी, ये सच है।
या खुदा,
मैं मैं एक लाश में बदल चुकी थी। आँख से आंसुओं की धार बहती रही। सुबह चार बजे मैंने अमानी मियाँ को जगाया और उसी वक्त बैलगाड़ी पर अपने दो साजिंदों के साथ वो गाँव चुपचाप नवाब अली के जागने से पहले छोड़ देने की जिद की। अमानी ने वैसा ही किया और और मैं मैं चल दी।
नवाब मियाँ से मिले बगैर?
हाँ हाँ बहू, मगर किस्मत को तो कुछ और ही मंजूर था। सरपंच के घर के सामने गाड़ी का पहिया खराब हो गया। अमानी ने सरपंच की गाड़ी मांगी तो सरपंच की औरत ने मुझे देख लिया। वो घर से बाहर आई, मेरे पैरों पर गिरी और और बोली,
खानम जी, आधी रात को जमींदार साहब खुद मेरे दरवाजे पर आए रहे और सोने के ये गहने दे गए हैं। कहत रहे कि सरपंच का मुकदमा लड़ने को खानम जी ने भेजे हैं। ईश्वर आपको सुखी रखे बीबी जी, ईश्वर आपको सुखी रखे। मुझे अपने पैरों पर सिर रख लेने दीजिए।
बेटी, मैं उसी नवाब अली की ब्याहता बीवी हूँ। जब से ये सुना है कि जिस मुल्क की आज़ादी के लिए नवाब अली ने ऐसे डाके डाले, उस मुल्क को आज़ादी के बाद यूँ लूटा जा रहा है तो कलेजे में दरारें पड़ गई और उन दरारों से खून रिस रहा है।
अम्मा। अम्मा अम्मा,
खुदा हाफिज। अब अब ये बुढ़िया तुझे कभी तकलीफ़ नहीं देगी।
ऐसा मत कहो अम्मा, ऐसा मत कहो।
मेरा मेरा कहा सुना माफ़ कर दे।
अम्मा अम्मा आँखें खोलिए अम्मा, आँखें खोलिए अम्मा, आँखें खोलिए अम्मा अम्मा।